मुतरम जगद गुरु शंकराजार जी से गुजारिश है कि वो अपने तर्सुराथ पेश करें इस महान काईकरम के आयोजगण आगंतुक अतिथिगण एवं धर्म प्रेमी सज्जनो भगवान की जब क्रपा होती है तो कभी धर्म की सच्चाई को जानने का आउसर मिलता है मुसल्मानों के बीच में लगातार कई वर्सों से हम जा रहे हैं और भारत वर्स में एक नई प्रथा का प्रारम भकिया मैंने की जब जगद गुरु संकराचार्ज भी मुसल्मानों के बीच में जाकर के उनके प्रेम को समझ सके और इसलाम की सच्चाई को जान करके इसलाम को सारी दुनिया में एक इंसानियत का सबसे बड़ा पाच सिखाने वाला धर्म मानने के लिए लोगों को समझावे जब लोग इसलाम को बेदर्द, मुसल्मान को बेदर्द, तलवार के जोर पर चलने वाला धर्म बताते हैं, तो अगर शायद धर्ती में कोई दुखी होता होगा, तो सबसे ज़्यादा दुख मुझको होता है ये न सच्चाई है, और न कभी ये सच्चाई हो सकती है जिस इसलाम ने पहला कलमा ही कुरान सरीप का बताता है कि नहीं है अबादत के काबिल सिवाए परमात्मा के और कोई ला इल्लाह इल्लाह मुहम्मद रसूल अल्लाह भलायाब बताईए, बेदों का रस बेदों का रस निचोड करके मुहम्मद साहब ने परमात्मा की अबादत करके परमात्मा के पेगाम को एक ही कलमे में दे दिया इससे बड़ा ग्रंथ दुनिया में और क्या हो सकता है अगर कुरान के पहले कलमे कोई पढ़कर के हिंदु अपने धर्म का पालन करना चाहे तो उससे बड़ा धरमात्मा शायद कोई नहीं होगा कुरान को हमने गहराईयों में जाकर के तो नहीं अन्भो किया लेकिन कुरान के मानने वालों के हिर्दें की गहराईयों में जाके देखा कि अगर इसलाम को पूरी दुनिया अगर सुरीकार कर ले तो इसमें कोई बुराई नहीं है इसलाम परमात्मा के द्वारा बताया गया सिध्धानत है इसलाम किसी व्यक्ति का अपना नियम नहीं है अपना सिध्धानत नहीं है कुछ लोग भेद भाव पैदा करने के लिए इस धर्ती पर मुसल्मानों को बेदर्द कह देते हैं इसलाम को बुरा कह देते हैं मैं कहता हूँ उनसे बुरा इस दुन्या में कोई नहीं है वो सैतान के बच्चे हैं खुदा के बच्चे नहीं है क्योंकि जहां तक मेरी अपनी पहुँच है हमने बेदों को पढ़ा पुरान को पढ़ा शास्त्रों को हिंदू धर्मकरंटों को पढ़ा उसके बाद में मसल्मानों के बीच में जाना शूरू किया हमने मसल्मानों से हाथ मिलाया तो हमारा बिरोत किया गया ये अंडा खाने वालों से हाथ मिलाते हैं संकरा चार्ज कैसे हैं अरे हमने कहा कि तुम्हारी समझ में नहीं आ रहा है वो पाँच बार अबादत कर लेते हैं खुदा की तुम घास खाते हो और एक बार भी बात नहीं करते हो तो तुम से बड़ा अधर्मी दुनिया में कौन है तुम अपने अधर्म को देखो किसी के पवित्रता के सिध्धानतों का बिरोध करना पहला अधर्म है आप क्या खाते हैं? कैसे रहते हैं? अगर हमें आप दुखी नहीं करते हैं तो आप से बड़ा इंसान दुनिया में कोई नहीं है हम घास खाएं और आपके दिल को चोट पहुँचा हुएं तो हमसे बड़ा अधर्मी कोई नहीं है दुनिया में कहने का ताद पर जिस सर्फ एक है कि मैंने ये अन्भौ किया है कि ये ये मैं एक बात जो मैंने देखा है आप लोगों से जो प्रेम मुझे मिलता है लोग कुछते हैं कि आप मुसल्मानों में क्यों जाते हो आप तो संकराचार जो हमने का कि भाई मुसल्मानों से पूछो कि हमसे इतना प्रेम क्यों करते हैं वो हमसे जो प्रेम करेगा हम तो जाएंगे का फिर क्या हम प्रेम नहीं करते क्या हमने का कि हम तो तुम्हारी बीच में पैदा हुए और तुम मुसल्मानों से प्रेम नहीं करते इसलिए हम तुम से प्रेम नहीं करते मैं आप लोगों के बीच में आकर के एक बात बताता हूँ कुछ समय से हिंदू धर्म के नाम पर कुछ संस्थाएं हिंदू मसल्मानों में भेद पैदा करने के लिए कुछ ऐसा कार्ज किया जिसके उजे से आम हिंदू सिदा सादा हिंदू विचारा जाने नहीं पाता है इसलाम क्या है और सनातन धर्म क्या है सनातन धर्म और इसलाम में कोई भेद नहीं है और हिंदू धर्म तो कोई धर्म ही नहीं है सनातन धर्म धर्म है और शायद जो संस्कित का सनातन सब्द है अगर किसी भाषा में उसको इसलाम कहा जाए तो कोई बुरी बात नहीं है इसलाम और सनातन में कोई भेद नहीं है क्योंकि परमात्मा एक है परमातमा सब का है ये संदेश रिश्यो मुनियों ने दिया और यही संदेश परमातमा का भेजा हुआ संदेश सयम हमारे मुहम्म्मद सहाब ने इस पैगाम को हमको दिया तो हम भेदभाव क्यों करें यहां पर भारत का मुसलमान एक बात बिलकुल मैं असपस्ट बता रहा हूँ आप से अगर भारत का मुसलमान सो गया तो भारत सो जाएगा इसलिए भारत को जगाना है तो मुसलमानों को जागते रहना पड़ेगा भारत जाग जाएगा पूरी दुनिया जाग जाएगी ये भी मैं जानता हूं कि भारत के सच्चे हिंदुओं को जो सच्चे सनातन धर्मी है उनको मुसलमानों से प्रेम चाहिए उनको मुसलमानों से भेद नहीं चाहिए अगर कोई अच्छा हिंदू है सच्छा हिंदू अपने कहता है तो पहले तो सनातन धर्म को मानता हो अगर हिंदू की परिभाशा सनातन धर्म से हट करके कोई परिभाशा है तो ऐसे हिंदू धर्म को मैं तिलांजली देता हूँ हिंदू धर्म कुछ नहीं है पिर हिंदु धर्म होई है जो बेद को माने पुरान को माने और सनातन को माने सनातन धर्म धर्म है और उस धर्म को न मान के अपनी एक नई ब्योस्था चलाना शुरू कर दे इसका मतलब यह है अन्नाम भगवान का ले एक बात और बता देता हूँ भगवान कोई आदमी की तरह नहीं है कि रोज रोज नियम बदलेगा रोज रोज नियम बदलना आदमियों का काम है हमारे पूर पुरधान मंतरी साथ मझे दुख होता है कभी कभी है जब कि लोग यह न समझ बैठे कि मैं उनका विरोधी हूँ बिरोधी नहीं हूँ लेकिन उनको खुद सनातर धर्म की परिभाशा नहीं आती है विदेश में जाकर के हिद्धु धर्म की गलत परिभाशा कर दिये और हमको सब को यह दुख हुआ कि किस स्कूल में जाके पढ़े है धर्म के बारे में बिना पढ़े हुए धर्म के बारे में बोलना गलत है पहले धर्म को जान लेना चाहिए फिर धर्म के बारे में बोलोगे तो प्रेम फैलेगा शांती फैलेगी इंसानियत सारे चारो तरब चारो दिशाओं में इंसानियत का प्रकार्श होगा और मैं तो कहता हूँ कि अगर संक्राचार्ज लोग सब मिलकर के इस बिचार में इस्थित हो जाएं कि सनातन धर्म वो धर्म है जो इसलाम से अलग नहीं इसलाम वो धर्म है जो सनातन से अलग नहीं और जो भेद पैदा होता है ये राजनीती में होता है साम, डाम, डंड, भेद ये राजनीती में है धर्म में नहीं है धर्म में है एक अब्रम दुतियो नास्ती एक अमिव दुतियम ब्रम ला इल्लाह इल्लाह ये धर्म कहता है ये धर्म की बात है इसलिए हम भगवान की आराधना करते हैं उपासना करते हैं परमात्मा एक है और परमात्मा बार बार नियम नहीं बदलता कि धरती पर इंसान बदलते जा रहे हैं तो परमात्मा अपना नियम बदलता चला जा रहा है ये एक बात याद रखिएगा जब सक शुरुआत होई हो उसका कोई दोक्ष नहीं है दोस्त उन लोगों का है जो लोग भेद पैदा करके परतिष्ठा पाँचाएते हैं खास करके इतना जान लिए धर्म भेद को मिटाता है और राजनीती भेद को बढ़ाती है राजनीती का अस्तर केवल राष्ट की बेवस्था तक है और धर्म पूरे विश्व के लिए है राजनीती से केवल आप देश का हिद कर सकते हैं लिकिन अगर विश्व का हिद करना चाहते हैं तो धर्म क्या उश्वक्ता है और वो धर्म कुरान में अस्पस्ट रूप से अच्छी तरह से समझाया गया है बताया गया है हमें हिंदी की कुरान भी प्राप्त है अज अंगरे जी की भी मिल गई है और हम तो चाहिते हैं कुरान शरीफ सारी दुनिया में अगर इस गरंत को पहुँचाया जाए और पहुँचाना चाहिए मैं तो मुसल्मानों से एक जरूर बात कहूंगा कि आप लोग एक चीज का ध्यान दे आप के परोस में जिस भी भाषा को जानने वाला व्यक्ति रहता हो जिस भी भाषा को कोशिस कीजिए कि आप इस कुरान जैसे पवित गरंत को उसको उसकी भाषा में पहुचाईए और मेरी स्वेमे सारी दुनिया में एक कुरान पहुचेगा तो सारी दुनिया में सारी दुनिया में शांती होगी सारी दुनिया में अमन होगा और सारी दुनिया में ऐसे ही इतने प्रीमियों के बीच में संक्राचाज को पहुँचने में और बोलने में कोई दिक्कत नहीं होगी संकोच नहीं होगा आप लोग भी निडर हो जाईए आप लोग भी संकोच छोड़िये हम जानते हैं कभी-कभी शंकोच में कभी-कभी इस देश के कुछ जो फिरका परस्त लोग हैं उनकी उल्टी सीदी और जनाओं में हम लोग एक दूसरे से मिल नहीं पाते हम हाथ पसारे हुए आपके सामने खड़े हैं आए हैं हम आपको गले से लगा रहे हैं लगाते हैं दिल भी मिलाएंगे गला भी मिलाएंगे अगर जरुवत पड़ गई तो आप लोगों के लिए दिल कटाने की और सिर कटाने के जुद पड़ जाए तो इसलाम क्या के लिए संकराचार जापका साथ देगा क्योंकि संकराचार जानते हैं इसलाम दोखा नहीं है संकराचार जानते हैं इसलाम बरबादी का रास्ता नहीं है संकराचार को पता है कि जो बेद में लिखा है वही कुरान में लिखा है इसलिए हमारा धर्म नहीं चुटेगा हमारा धर्म और आगे बढ़ेगा अगर हम मुसल्मानों को अपना सगा मानते हैं तो मुसल्मान परमात्मा का बनाया है आदमी का नहीं हिंदू जो अपने को कहते हैं वो भी जान लें कि वो परमात्मा के बनाये हैं तो मुसल्मानों से भाव करना बंद कर दें और हमारी तरह सबसे प्रेम करें डाक्टर लकनार सब देखिए मैं अपर चित्था जानता नहीं था और मैं बड़ा प्रशन हूँ कि वो समय निकाले और यहां आए उनको तो मैं धन्यवाद क्या दूँ मैं तो यह चाहूँगा कि परमात्मा उनको शक्त दे कि हम लोगों को सबको ऐसी सुनदर बड़ी सभाउ में समोधित करते हुए और हम लोगों के उपर वो स्वयम करपा बनाए रखें और हम उनके साथ रहेंगे जाए भी जोथोगी सदा जीवन में उनका साथ देते रहेंगे इनी शब्दों के साथ जीवन में अब जब भी याद करेंगे जब तक मेरा शरीर है हम आपकी सवाओं में आते रहेंगे ओम शानती ही शानती ही शानती शुक्रिया और अल्ला शंकर अचारिय जी को अधायत फर्माए कर दो खकते जी को तानती है मुतरम जगतगुरु शंकराजारजी से गुजारिश है कि वो अपने तस्वुरात पेश करें इस महान काईकर्म के आयोजगण, आगंतुक अतिथिगण, एवं धर्म प्रेमी सज्जनों भगवान की जब कृपा होती है, तो कभी धर्म की सच्चाई को जानने का अवसर मिलता है मुसल्मानों के बीच में लगातार कई वर्सों से हम जा रहे हैं और भारत वर्स में एक नई प्रथा का प्रारम भकिया मैने की जब जगद गुरु संकराजार्ज भी मुसल्मानों के बीच में जाकर के उनके प्रेम को समझ सके और इसलाम की सच्चाई को जान करके इसलाम को सारी दुनिया में एक इंसानियत का सबसे बड़ा पाट सिखाने वाला धर्म मानने के लिए लोगों को समझावे जब लोग इसलाम को बेदर्द मुसल्मान को बेदर्द तलवार के जोर पर चलने वाला धर्म बताते हैं तो अगर शायद धर्ती में कोई दुखी होता होगा तो सबसे ज़्यादा दुख मुझको होता है ये न सच्चाई है और न कभी ये सच्चाई हो सकती है जिस इसलाम ने पहला कल्मा ही कुरान सरीप का बताता है कि नहीं है इवादत के काबिल सिवाए परमात्मा के और कोई लाता है ये धर्म की बात है इसलिए हम भगवान किया राधना करते हैं उपासना करते हैं परमात्मा एक है और परमात्मा बार बार नियम नहीं बदलता कि धर्ती पर इनसान बदलते जा रहे हैं तो परमात्मा अपना नियम बदलता चला जा रहा है ये एक बात याद रखिएगा जब सक शुरुआत हुई होगी और जब तक ये दुनिया रहेगी इश्रका सिध्धान्त एक था एक है एक ही रहेगा मानने वाले आपस में भेद पैदा करें तो इसमें उसका कोई दोख्ष नहीं है दोस्त उन लोगों का है जो लोग भेद पैदा करके परतिष्ठा पाँचा आएते हैं खास करके इतना जान लिए धर्म भेद को मिटाता है और राजनीती भेद को बढ़ाती है राजनीती का अस्तर केवल राष्ट की बिवस्था तक है और धर्म पूरे विश्व के लिए है राजनीती से केवल आप देश का हिद कर सकते हैं लेकिन अगर विश्व का हिद करना चाहते हैं तो धर्म के आउशकता है और वो धर्म कुरान में असपस्ट रूप से अच्छी तरह से समझाया गया है बताया गया है हमें हिंदी की कुरान भी प्राप्त है उपलब्ध है आज अंगरे जी की भी मिल गई है और हम तो चाहिते हैं कुरान शरीफ सारी दुनिया में अगर इस गरंत को पहुँचाया जाए और पहुँचाना चाहिए मैं तो मसल्मानों से एक जरूर बात कहूंगा कि आप लोग एक चीज का ध्यान दें आप के परोस में जिस भी भार्षा को जानने वाला व्यक्ति रहता हो जिस भी भार्षा को कोशिस कीजिए कि आप इस कुरान जैसे पवित्र गंत को उसको उसकी भासा में पहुचाये और मेरी स्वह में सारी दुनिया में एक कुरान पहुचेगा तो सारी दुनिया में सारी दुनिया में शान्ती होगी सारी दुन्या में अमन होगा और सारी दुन्या में ऐसे ही इतने प्रीमियों के बीच में संक्राचाज को पहुँचने में और बोलने में कोई दिक्कत नहीं होगी शंकोच नहीं होगा आप लोग भी निडर हो जाएए आप लोग भी संकोच छोड़िये हम जानते हैं कभी कभी संकोच में कभी कभी इज़ा इल्लाह इल्लाह मुहम्मद रसूल ल्लाह भलाया बताईए बेदों का रस बेदों का रस निचोड करके मुहम्मद साहब ने परमात्मा की अबादत करके परमात्मा के पैगाम को एक ही कलमे में दे दिया इससे बड़ा ग्रंथ दुनिया में और क्या हो सकता है अगर कुरान के पहले कलमे को ही पढ़कर के हिंदु अपने धर्म का पालन करना चाहे तो उससे बड़ा धर्मात्मा शायद कोई नहीं होगा कुरान को हमने गहराईयों में जाकर के तो नहीं अन्वो किया लेकिन कुरान के मानने वालों के हिर्दें की गहराईयों में जाके देखा कि अगर इसलाम को पुरी दुनिया अगर सुरीकार कर ले तो इसमें कोई बुराई नहीं है इसलाम परमात्मा के द्वारा बताया गया सिध्धानत है इसलाम किसी व्यक्ति का अपना नियम नहीं है अपना सिध्धानत नहीं है कुछ लोग भेद भाव पैदा करने के लिए इस धर्ती पर मुसल्मानों को बेदर्द कह देते हैं इसलाम को बुरा कह देते हैं मैं कहता हूँ उनसे बुरा इस दुनिया में कोई नहीं है वो सैतान के बच्चे हैं खुदा के बच्चे नहीं है क्योंकि जहां तक मेरी अपनी पहुँच है हमने बेदों को पढ़ा पुरान को पढ़ा शास्त्रों को हिंदू धर्मकरंटों को पढ़ा उसके बाद में मसल्मानों के बीच में जाना शूरू किया हमने मसल्मानों से हाथ मिलाया तो हमारा बिरोत किया गया ये अंडा खाने वालों से हाथ मिलाते हैं संकरा चार्ज कैसे हैं अरे हमने कहा कि तुम्हारी समझ में नहीं आ रहा है वो पाच बार अबादत कर लेते हैं खुदा की तुम घास खाते हो और एक बार भी बात नहीं करते हो तो तुम से बड़ा अधर्मी दुनिया में कौन है तुम अपने अधर्म को देखो किसी के पवित्रता के सिध्धान्तों का बिरोध करना पहला अधर्म है आप क्या खाते हैं? कैसे रहते हैं? अगर हमें आप दुखी नहीं करते हैं तो आप से बड़ा इनसान दुनिया में कोई नहीं है हम घास खाएं और आपके दिल को चोट पहुँचा हूएं तो हमसे बड़ा अधर्मी कोई नहीं है दुनिया में कहने का अताथ पर जिस सर्फ एक है कि मैंने ये अन्भू किया है कि ये ये मैं एक बात जो मैंने देखा है आप लोगों से जो प्रेम मुझे मिलता है लोग कुछते हैं कि आप मुसल्मानों में क्यों जाते हो आप तो संकराचार जो हमने का कि भाई मुसल्मानों से पूछो कि हमसे इतना प्रेम क्यों करते हैं हमसे जो प्रेम करेगा हम तो जाएंगे का फिर क्या हम प्रेम नहीं करते क्या हमने का कि हम तो तुम्हारी बीच में पैदा हुए और तुम मुसल्मानों से प्रेम नहीं करते इसलिए हम तुम से प्रेम नहीं करते मैं आप लोगों के बीच में आकर के एक बात बताता हूँ कुछ समय से हिंदू धर्म के नाम पर कुछ संस्थाएं हिंदू मसल्मानों में भेद पैदा करने के लिए कुछ ऐसा कार्ज किया जिसके वजे से आम हिंदू सिदा सादा हिंदू विचारा जाने नहीं पाता है इसलाम क्या है और सनातन धर्म क्या है सनातन धर्म और इसलाम में कोई भेद नहीं है और हिंदू धर्म तो कोई धर्म ही नहीं है सनातन धर्म धर्म है और शायद जो संस्कित का सनातन सब्द है अगर किसी भाषा में उसको इसलाम कहा जाए तो कोई बुरी बात नहीं है इसलाम और सनातन में कोई भेद नहीं है क्योंकि परमात्मा एक है परमात्मा सब का है ये संदेश रिशियो मुन्यों ने दिया और यही संदेश परमात्मा का भेजा हुआ संदेश सयम हमारे मुहम्मद सहाब ने इस पैगाम को दिया तो हम भेधभाव क्यों करें यहाँ पर भारत का मुशल्मान एक बात बिलकुल मैं असपष्ट बता रहा हूँ आप से अगर भारत का मुसलमान सो गया तो भारत सो जाएगा इसलिए भारत को जगाना है तो मुसलमानों को जागते रहना पड़ेगा भारत जाग जाएगा पूरी दुनिया जाग जाएगी ये भी मैं जानता हूँ कि भारत के सच्चे हिंदूओं को जो सच्चे सनातन धर्मी है उनको मुसल्मानों से प्रेम चाहिए उनको मुसल्मानों से भेद नहीं चाहिए अगर कोई अच्छा हिंदू है सच्चा हिंदू अपने कहता है तो पहले तो सनातन धर्म को मानता हो अगर हिंदू की परिभाशा सनातन धर्म से हट करके कोई परिभाशा है तो ऐसे हिंदू धर्म को मैं तिलांजली देता हूँ हिंदू धर्म कुछ नहीं है पिर हिंदू धर्म वही है जो बेद को माने पुरान को माने और सनातन को माने सनातन धर्म धर्म है और उस धर्म को नमान के अपनी एक नई बिवस्था चलाना शुरू कर दे इसका मतलब यह है और नाम भगवान का ले एक बात और बता देता हूँ भगवान कोई आदमी की तरह नहीं है कि रोज रोज नियम बदलेगा रोज रोज नियम बदलना अदमियों का काम है हमारे पूर प्रधान मंतरी साथ मझे दुख होता है कभी कभी है जब की लोग यह न समझ बैठे कि मैं उनका विरोधी हूँ विरोधी नहीं हूँ लेकिन उनको खुद सनातर धर्म की परिभाशा नहीं आती है बिदेश में जाकर के हिद्धु धर्म की गलत परिभाशा कर दिये और हमको सब को यह दुख हुआ कि किस स्कूल में जाके पढ़े है धर्म के बारे में बिना पढ़े हुए धर्म के बारे में बोलना गलत है पहले धर्म को जान लेना चाहिए फिर धर्म के बारे में बोलोगे तो प्रिम फ्यलेगा शान्ती फ्यलेगी इंसानिएत सारे चारो दिशाओं में इंसानियत का प्रकाश होगा और मैं तो कहता हूँ कि अगर संक्राचार्ज लोग सब मिलकर कि इस बिचारे में इस्थित हो जाएं कि सनातन धर्म वो धर्म है जो इसलाम से अलग नहीं इसलाम वो धर्म है जो सनातन से अलग नहीं और जो भेद पैदा होता है या राजनीती में होता है साम, डाम, डंड, भेद या राजनीती में है धर्म में नहीं है धर्म में है एक और ब्रम दुतियो नास्ति एक मिव दुतियम ब्रम ला इल्लाह इल्लाह ये धर्म कहें